Hello friends, welcome to study innovation. आज है 2 फरवरी 2019 और आज हम डिस्कस करेंगे 2 फरवरी की करंट अफेयर्स और इससे रिलेटेड क्वेश्चंस। इस वीडियो की PDF file आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं और हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। इसके अलावा अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आ रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल बटन को प्रेस करें ताकि हमारी करंट अफेयर्स की डेली नोटिफिकेशन आपको रेगुलरली मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के क्वेश्चंस। हाल ही में वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के अंतर्गत विभाग DIPP का नाम बदलकर क्या नया नाम रखा गया है? वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय, कॉमर्स एंड इंडस्ट्री मिनिस्ट्री के अंदर दो डिपार्टमेंट आते हैं, एक DIPP और दूसरा डिपार्टमेंट ऑफ कॉमर्स। तो इसमें DIPP department का नाम बदलकर नया नाम रखा गया है department of promotion of industry and internal trade, यानी कि सी ऑप्शन सही है। इसका पहले इसका नाम था DIPP, जिसका फुल फॉर्म है department of industrial promotion and policy, और अब इसका नाम रख दिया गया है department of promotion of industry and internal trade. तो इस तरह से ये इंटरनल ट्रेड का एक नया कंपोनेंट जोड़ा गया है DIPP के काम में। ये इंटरनल ट्रेड जो है इसमें रिटेल ट्रेड होगा, वेलफेयर ऑफ जो भी ट्रेड छोटे ट्रेडर हैं और उनके अंतर्गत काम करने वाले लोग हैं उनका वेलफेयर भी ये डिपार्टमेंट देखेगा, और स्टार्टअप्स और छोटे लेवल के ट्रेड को किस तरह से ज़्यादा आसान बनाया जा सके ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग ट्रेड शुरू कर सकें, इस बारे में भी ये डिपार्टमेंट काम करने वाला है। तो पहले इंटरनल ट्रेड का जो कंपोनेंट है ये देखा जा रहा था मिनिस्ट्री ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स के द्वारा, और अब ये दे दिया गया है department of policy and promotion यानी कि DIPP को। तो ये डिपार्टमेंट आता है ministry of commerce and industry के अंतर्गत। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाल ही में NSSO के लेबर फोर्स सर्वे के अनुसार 2017-18 के लिए भारत की बेरोजगार दर कितनी है? NSSO एक लेबर फोर्स सर्वे करता है। इसके अनुसार 2017-18 की भारत की अनएम्प्लॉयमेंट रेट या बेरोजगारी दर है 6.1%। तो सही आंसर है ए 6.1%। NSSO एक भारत की प्रीमियम डेटा कलेक्शन एजेंसी है। ये डेटा कलेक्ट करती है हाउस होल्ड सर्वे करके। तो ये हाउस होल्ड सर्वे करके डेटा कलेक्ट करती है और ये ministry of statistics and programme implementation के अंतर्गत काम करती है। तो ये मेन मिनिस्ट्री है ministry of statistics and programme implementation, इसके अंतर्गत काम करता है NSSO, जिसका पूरा नाम है नेशनल सैंपल सर्वे ऑफिस। इसके द्वारा बताया गया है कि 2017-18 में अनएम्प्लॉयमेंट रेट है 6.1%, जो कि पिछले 45 सालों में सबसे ज़्यादा है।
इस रिपोर्ट के अनुसार जो शहरी एरियाज़ हैं, शहरी या अर्बन एरियाज़ में अनएम्प्लॉयमेंट रेट है 7.8% और रूरल एरिया में यानी कि गांव के एरिया में ये रेट है 5.3%। सो नेट रेट 6.1% 2017-18 के लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाल ही में HRD minister के द्वारा नेशनल म्यूजियम इंस्टीट्यूट के नए कैंपस का उद्घाटन कहाँ किया गया? HRD minister कौन है हमारे? HRD minister हैं Prakash Javadekar. Human resource and development minister Prakash Javadekar ने नेशनल म्यूजियम इंस्टीट्यूट के नए कैंपस का उद्घाटन किया है नोएडा में। तो सही आंसर है B, Noida. National museum institute का हेड ऑफिस है नई दिल्ली में। इसकी स्थापना की गई थी 1989 में और इसका पूरा नाम है national museum institute of history of art conservation and museology. और इसका नया कैंपस शुरू किया गया या नया कैंपस का उद्घाटन किया गया नोएडा में HRD minister Prakash Javadekar के द्वारा। हाल ही में किस राज्य सरकार ने स्मार्ट विलेज कैंपस स्कीम को मंजूरी दी है? तो स्मार्ट विलेज कैंपस स्कीम को मंजूरी दी गई है पंजाब राज्य सरकार के द्वारा। तो सही आंसर हो गया सी, पंजाब। पंजाब सरकार के द्वारा इस स्कीम के तहत विलेज में, गांव में जो भी बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर होगा वो निर्माण कार्य किया जाएगा। बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर मतलब रोड बनाने का काम, इमारतों का काम, हॉस्पिटल, स्कूल्स का काम, ये एक बहुत ही अच्छे तरीके से किया जाएगा। विलेज का बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर और बेसिक एमिनिटीज़ जो विलेज में रहने वाले हैं उनको दिए जाने, उनको अच्छी सुविधा दी जाने के लिए इस स्कीम को मंजूरी दी गई है पंजाब सरकार के द्वारा। अब पंजाब की बात कर रहे हैं तो पंजाब की हम लोकेशन देख लेते हैं। ये है पंजाब, भारत के उत्तरी पार्ट में स्थित है। इसकी कैपिटल है चंडीगढ़। सबसे बड़ी सिटी है यहाँ की लुधियाना। गवर्नर है यहाँ के VP Singh Badnore और चीफ मिनिस्टर हैं कैप्टन अमरिंदर सिंह। इसके साथ ही पंजाब को अगर हम देखें तो पंजाब पाकिस्तान से इंटरनेशनल बाउंड्री शेयर करता है, तो पाकिस्तान के साथ इसकी इंटरनेशनल बाउंड्री है। इसके अलावा अगर हम देखें तो ये कुछ स्टेट से भी बाउंड्री टच करता है। इसमें है राजस्थान, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश और जम्मू एंड कश्मीर। तो हरियाणा, राजस्थान, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर ये भारत के स्टेट्स हैं जिनसे बाउंड्री टच कर रहा है और पाकिस्तान के साथ इंटरनेशनल बाउंड्री टच कर रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाल ही में किस राज्य सरकार ने हैंडीक्राफ्ट पॉलिसी 2019 शुरू की? तो हैंडीक्राफ्ट पॉलिसी 2019 शुरू की गई है उड़ीसा गवर्नमेंट के द्वारा। तो सही आंसर है बी, उड़ीसा सरकार। और उड़ीसा सरकार ने ये जो पॉलिसी शुरू की है ये हैंडीक्राफ्ट्स आर्टिजन जो काश्तकार हैं उनको अच्छी से अच्छी सुविधा प्राप्त प्रदान करने के लिए और उनको काफ़ी सेवाएं देने के लिए ये पॉलिसी लाई है। इसके साथ ही अभी कुछ दिन पहले हमने पढ़ा था कि माइक्रोसॉफ्ट ने एक नया ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है भारत के हैंडीक्राफ्ट सेक्टर को ई कॉमर्स में ले जाने के लिए, ताकि जो भी काश्तकार है उनको ई कॉमर्स बायर से मिलाया जा सके और उनके प्रोडक्ट को ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट किया जा सके, मार्केट किया जा सके। तो उस प्लेटफॉर्म का क्या नाम था? उस प्लेटफॉर्म का नाम था रीवेव। रीवेव, इस तरह भी आप रिवाइज करते रहिए। हैंडीक्राफ्ट पॉलिसी 2019 है उड़ीसा गवर्नमेंट के द्वारा और रीवेव प्लेटफॉर्म है, ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म है माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा, दोनों हैंडीक्राफ्ट सेक्टर के लिए हैं। अब उड़ीसा की लोकेशन देख लेते हैं। यहाँ पर है उड़ीसा। उड़ीसा की कैपिटल है भुवनेश्वर। यहाँ के गवर्नर हैं गणेशी लाल और चीफ मिनिस्टर हैं नवीन पटनायक। उड़ीसा की अगर हम बाउंड्री देखें तो उड़ीसा की बाउंड्री एक तो बे ऑफ बंगाल से मिलती है, यानी कोस्टल एरिया है बे ऑफ बंगाल। दूसरा है ये स्टेट्स हैं जिनसे इसकी बाउंड्री टच करती है, वेस्ट बंगाल, झारखंड, छत्तीसगढ़, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाल ही में किसान सुविधा लोन किस स्मॉल फाइनेंस बैंक के द्वारा शुरू किया गया है? तो किसान सुविधा लोन शुरू किया गया है उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक के द्वारा। सही आंसर है B, Ujjivan small finance bank. अब ये बैंक भारत का पहला बैंक बन गया है जिसने किसान सुविधा लोन शुरू किया है। और इस लोन की खास बात यह है कि ये छोटे किसानों के लिए शुरू किया गया है और छोटे किसानों को कृषि संबंधित कार्यों के लिए और एलाइड, कृषि के साथ साथ एलाइड एक्टिविटीज़, कृषि से रिलेटेड चीज़ों के लिए ये लोन दिया जाएगा। अब इस लोन की दो खास बात हैं कि पहली बात है ये लोन बिना किसी गारंटी के दिया जाएगा, मतलब कि कोलेटरल फ्री लोन है। और दूसरी, ये 60,000 से लेकर 2 लाख तक लोन दिया जाएगा छोटे और मध्यमवर्ती किसानों को। इस लोन के थ्रू उज्जीवन फाइनेंशियल बैंक, जो उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक है, इसने तमिलनाडु, कर्नाटका, उड़ीसा और वेस्ट बंगाल के किसानों को सुविधा प्रदान करने की कोशिश की है। और अब ये स्मॉल फाइनेंस जो बैंक होता है ये एक छोटे एरिया को कैटर करने के लिए स्थापित किया जाता है। स्मॉल फाइनेंस बैंक की अगर हम बात करें तो एक पॉपुलेशन का एक छोटे सेगमेंट को ये कैटर करता है, इसलिए इसे छोटे और स्पेसिफिक सेगमेंट को कैटर करता है, इसलिए इसे नीश बैंक भी बोलते हैं। और इसकी स्थापना नचिकेत मोर कमेटी के द्वारा की गई थी। नचिकेत मोर कमेटी RBI के द्वारा गठित की गई थी और उसकी रिकमेंडेशन पे स्मॉल फाइनेंस बैंक शुरू किए गए हैं भारत में। और उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक ने अपना काम शुरू किया था 2017 में।
तो चलिए आगे बढ़ते हैं। हाल ही में एनसीसी का नया डीजी किसे नियुक्त किया गया है? एनसीसी का फुल फॉर्म है नेशनल कैडेट कॉर्प और इसके नए डीजी या डायरेक्टर जनरल बने हैं राजीव चोपड़ा। सही आंसर हो गया बी, राजीव चोपड़ा। ये जो आप फोटो में देख रहे हैं ये है राजीव चोपड़ा और इनको हाल ही में एनसीसी का डीजी नियुक्त किया गया है। अगर हम एनसीसी की बात करें तो एनसीसी एक मिलिट्री कैडेट कॉर्प है जो ट्राई सर्विस ऑर्गेनाइजेशन है, यानी कि इसमें तीनों भारत की फोर्स, नेवी, आर्मी और एयरफोर्स के लोग होते हैं और ये ओपन है स्कूल स्टूडेंट्स और कॉलेज स्टूडेंट्स के लिए। स्कूल और कॉलेज के स्टूडेंट्स में देशभक्ति की भावना और डिसिप्लिन बनाने के लिए इस एनसीसी की स्थापना की गई है और इसमें स्टूडेंट्स को बेसिक मिलिट्री ट्रेनिंग दी जाती है। इसका टैगलाइन है एकता और अनुशासन, यूनिटी एंड डिसिप्लिन। किस अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट पर भारत का पहला जीआई स्टोर का उद्घाटन किया गया? जीआई स्टोर मतलब कि जियोग्राफिकल इंडिकेशन स्टोर का उद्घाटन किया गया है गोवा अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट पर। तो सही आंसर है सी, गोवा अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट। अब इस एयरपोर्ट पे जो जीआई स्टोर बना है इसमें भारत के जो ओरिजिनल जीआई इंस्ट्रूमेंट होंगे, जैसे कि दार्जिलिंग टी, बनारस की साड़ी या जो भी जितने भी अलग अलग जीआई प्रोडक्ट हैं उनको दिखाया जाएगा, उनको सेल किया जाएगा। अब जीआई क्या होता है? जीआई एक पर्टिकुलर, एक स्पेसिफिक लोकेशन के प्रोडक्ट होते हैं। जैसे कि अगर हम दार्जिलिंग की बात करें कि वहाँ की चाय केवल दार्जिलिंग और उसके नियर बाई एरिया की स्पेशलिटी है और वहीं के लोगों द्वारा एक जीआई टैग के साथ बेची जा सके। बनारस की साड़ी तो बनारस और उसके नियर बाई लोगों के द्वारा ही बनाई जाती है, उन्हीं के द्वारा बेची जा सके। तो जीआई एक स्पेसिफिक लोकेशन का एक प्रोडक्ट है जिसको ओरिजिनल ब्रांड दिया जाता है जीआई टैग के अंतर्गत और उसको बेचा जाएगा अब जीआई स्टोर के थ्रू। जो इसको शुरू किया गया है, देश का पहला जीआई स्टोर बना है गोवा इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे और आगे चलकर बाकी एयरपोर्ट पे भी धीरे धीरे और स्टोर खोले जाने की प्लानिंग है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। ये देखिए, ये GI store Goa international airport पर और इसकी स्थापना की गई है cashew export promotion council of India के द्वारा। अब जीआई का लोगो ये जो आप देख रहे हैं ये है जीआई का लोगो और जीआई का स्लोगन वाक्य है अतुल्य भारत की अमूल्य निधि, invaluable treasures of incredible India. ये आप नोट कर लीजिए, ये एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अतुल्य भारत की अमूल्य निधि, invaluable treasures of incredible India.
हाल ही में ICICI bank की MD और CEO चंदा कोचर की जांच के लिए गठित समिति के अध्यक्ष कौन हैं? अभी हाल ही में ICICI bank Videocon company को जो लोन दिया गया है उसमें जांच के लिए एक कमेटी का गठन किया गया है। इस कमेटी के जो अध्यक्ष हैं वो हैं जस्टिस BN Srikrishna. तो सही आंसर है ए, जस्टिस BN Srikrishna. और जस्टिस BN Srikrishna ने ये रिकमेंड किया है कि इस प्रोजेक्ट में कोड ऑफ वायलेशन हुआ है और उनके रिकमेंडेशन के अनुसार ही ICICI bank ने चंदा कोचर, जो इसकी पूर्व MD और CEO थी, उनको बर्खास्त किया है। तो ये समिति के अध्यक्ष का नाम इंपॉर्टेंट है, BN Srikrishna. चलिए आगे बढ़ते हैं। हाल ही में AI पर आधारित विचारों को बोली में बदलने का सिस्टम किस देश के द्वारा डेवलप किया गया है? तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के द्वारा जो भी थॉट्स होंगे उनको स्पीच में चेंज करने का, स्पीच में बदलने का जो सिस्टम है वो शुरू किया गया है अमेरिका के द्वारा। तो सही आंसर है सी, अमेरिका। और अमेरिका में भी कोलंबिया यूनिवर्सिटी के द्वारा, कोलंबिया यूनिवर्सिटी के साइंटिस्ट के द्वारा ये सिस्टम बनाया गया है, जिससे कि जो लोग बोल नहीं पाते उनको बहुत ज़्यादा हेल्प मिल सकती है। जो लोग बोल नहीं पाते वो केवल सोच के अपने थॉट्स को स्पीच में चेंज कर सकते हैं, ताकि आगे वाले उनके सामने वो दूसरे लोगों से कम्युनिकेट कर पाएँ। तो इस तरह से ये काफ़ी एक अच्छी पहल है लोगों को एम्पावर करने की दिशा में। अब यस्टरडे का क्वेश्चन था, हाल ही में जारी ग्लोबल करप्शन इंडेक्स 2018 में भारत की क्या रैंकिंग है? तो भारत की रैंकिंग इस बार आई है 78, जो 3 अंक इम्प्रूव हुई है। 2017 में थी ये 81 और 2018 में हो गई है 78। तो सही आंसर है डी। और आज का क्वेश्चन है, लोकपाल सर्च पैनल का प्रमुख किसे नियुक्त किया गया है? लोकपाल सर्च पैनल के प्रमुख कौन है? रूमा पाल, रंजना प्रकाश देसाई, आर भानुमति या फिर इनमें से कोई नहीं? इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में बताइए। तो ये थे आज के क्वेश्चन। I hope कि आपको पसंद आया होगा, और अगर आपको पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। और जब भी सब्सक्राइब करें बेल बटन को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी Daily करंट अफेयर्स आपको रेगुलरली मिलती रहें। Thanks for watching.